साथियों, आप में से अधिकाउश लोग ये जानते हैं कि देश के अलग-अलग शहरों की अलग-अलग आवशक्ता हैं, अलग-अलग आकांग्षाएं और अलग-अलग चुनोतियां होती हैं। अगर हम एकी फिक्स मॉडल बनाकर मेट्रो रेल का संचालन करेतें, तो तेजी से विस्तार संबभी नहीं था। हमने ध्यान दिया कि मेट्रो का विस्तार, ट्रांस्पोर्ट के आधुनिक तोर तरीकों का इस्तवाल, शहर के लोगों की जरुरतों और वहां की प्रोफेशनल लाइफ स्टाइल के हिसाब से होना चाहिए। यही वज़ा है कि अलग-अलग सहरों में अलग-अलग तरही अलग-अलग प्रकार की मेट्रो रेल पर काम हो रहा है। मेट्रो लाइट उन शहरों में जहां यात्री संख्या कम है वहां मेट्रो लाइट वर्जन पर काम हो रहा है। यह सामान्य मेट्रो की 40% लागत से ही तयार हो जाती है। मेट्रो नियो जिन शहरों में सवारिया और भी कम है वहां पर मेट्रो नियो पर काम हो रहा है। यह सामान्य मेट्रो की 25% लागत से ही तयार हो जाती है। इसी तरह हैं वाटर मेट्रो यह भी आउट अप दे बॉक्स सोच का उदान्य है। जिन शहरों में बड़ी वाटर बॉडी हैं वहां के लिए अप वाटर मेट्रो पर काम किया जा रहा है। इससे शहरों को बहतर कनेक्टिविटी के साथ ही उनके पांस मौजुद विपों के लोगों को लास्ट माई कनेक्टिविटी का लाप मिल सकेगा। कोची में ये काम तेजी से चल गहा है। और सात्यों हमें ये भी ध्यान रखना है कि मेट्रो आज सिर्फ सुविदा, संपन, पब्लीक ट्रांस्पोर्ट का माध्यम्भर नहीं है। ये प्रदूशन कम करने का भी बहुत बड़ा जरिया है। मेट्रो नेट्वर के कारण सडक से हजारों वाहन कम हुए हैं जो प्रदूशन का और जाम का कारण बनते थे। झाल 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